हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ गोभी मूली स्टफ्ड पराठा और बूंदी के रायते की रेसिपी शेयर करेंगे, जो कि एक ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर किसी में भी आप बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया हमारा गोभी मूली का स्टफ्ड पराठा बनकर तैयार हुआ है। इसके लिए हमने एक बड़ी गोभी का फूल और दो मूली ली है। सबसे पहले मूली को हम छील लेते हैं। मूली हमारी छिल चुकी है। अब हम इसे ग्रेट करेंगे। एक बर्तन में ग्रेटर रखकर इससे हम इसे ग्रेट कर लेते हैं। सारी मूली को इसी तरह से हम ग्रेट कर लेंगे। मूली हमारी ग्रेट हो चुकी है। अब हम इसका पानी निचोड़ लेंगे। अच्छे से मूली का पानी आप निकाल लीजिए और मूली को दूसरे बाउल में रख लीजिए। गोभी को भी हम इसी तरह से ग्रेट कर लेंगे। ये देखिए, दोनों हमने गोभी और मूली दोनों को ग्रेट कर लिया है। इधर कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच हमने सरसों का तेल लिया है, उसमें हम जीरा डालेंगे, थोड़ी सी हींग, साथ में दो कटी हुई हरी मिर्च भी हमने इसमें डाल दी है। एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसको छोटा-छोटा चॉप किया है। फिर मूली और गोभी दोनों को हम डाल देंगे और हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक चलाते हुए गोभी मूली को भून लेंगे। हमें इन्हें तब तक भूनना है जब तक कि इनका पानी बिल्कुल सूख नहीं जाता। तीन मिनट हो गए हमें इन्हें भूनते हुए। इसमें हम कुछ मसाले डाल देते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच इसमें हमने हल्दी पाउडर डाला है। अच्छे से मसालों को इसमें मिक्स करके चलाते हुए और भूनेंगे। जितना बढ़िया आप इनको भून लेंगे आपके पराठे उतने ही अच्छे बनेंगे, क्योंकि जितनी अच्छी ये भुनेगी आपके पराठे फटेंगे नहीं और स्टफिंग पराठों से बाहर नहीं निकलेगी। इसलिए आप इसे जितने अच्छा भून सके उतना भूनिए। ऊपर से इसमें हरी धनिया डाल देंगे। धनिया को भी डालकर इसे भून लेंगे। इसे भूनते हुए तकरीबन हमें दस मिनट हो गए हैं। बढ़िया हमारी गोभी मूली की स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। गैस की फ्लेम आप मीडियम और लो करके इसको चलाते हुए भून लीजिए।
स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। पहले से ये काफ़ी कम भी हो गई है। अब इसे बिल्कुल ठंडा होने के लिए हम रख देंगे, क्योंकि पराठों में ये स्टफिंग बिल्कुल ठंडी भरी जाएगी। इधर हमने एक कप गेहूँ का आटा लिया है। ये आधी चम्मच अजवाइन है, हाथों से रगड़कर इसको भी आटे में मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा नमक डालेंगे। दोनों चीज़ों को आटे में मिक्स कर लेते हैं। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक Dough तैयार करेंगे। पराठों के लिए Dough हम थोड़ा सा सॉफ्ट ही बनाएंगे, जिससे हम जब स्टफिंग भरें तो हमारे पराठे फटे नहीं और आसानी से ये बिल जाएं। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमने अपना आटा गूँथ कर तैयार कर लिया है। आटे को मसल कर बढ़िया चिकना कर लेते हैं। ये देखिए आटा हमारा तैयार है। 20 मिनट के लिए इसे रेस्ट पर हम रख देंगे। इधर हमारी स्टफिंग भी बिल्कुल ठंडी हो गई है। अब हम इसमें नमक डालेंगे और इसको भी मिक्स कर लेते हैं। आप ये स्टफिंग बिना नमक डाले दो से तीन दिन तक फ्रिज में रख सकते हैं। जब आपकी मर्जी हो तब आप बना सकते हैं। बस स्टफिंग में नमक मिलाइए और पराठे बनाकर आप तैयार कर लीजिए। इधर आटे को भी 20 मिनट हो चुका है। चलिए पराठे बनाना हम शुरू करते हैं। सूखा आटा हमने थोड़ा रख लिया है। थोड़ा सा आटा लेंगे, सूखे आटे में रखेंगे और इसकी हम लोई काटेंगे। पराठा आप छोटा बड़ा कैसा भी बना सकते हैं। एक बढ़िया सी लोई हमने काट ली है। लोई को सूखे आटे में लपेटेंगे। उंगली और अंगूठे की सहायता से थोड़ा सा इसे बढ़ा लेंगे। अब जो हमने स्टफिंग तैयार की थी, एक चम्मच भरकर स्टफिंग हम लोई के ऊपर रख देंगे। और अंगूठे से दबाते हुए आटे को चारों साइड से बीच में लाकर जोड़ देंगे और दबा देंगे। ये देखिए हमारी लोई भरकर तैयार हो गई। दोनों साइड अच्छे से सूखा आटा लगाएंगे और हथेली से इसको थोड़ा सा जितना बढ़ सके बढ़ा लेंगे।
अब इसको बेलना शुरू करते हैं। हल्के हाथ से ही हम इस पराठे को बेलेंगे। हमारा Dough ज़्यादा सॉफ्ट है, इसलिए ये बिल्कुल भी फटेगा नहीं। और जहाँ फट रहा है उसे आप उंगलियों से सही करते जाइए और अपने पराठे को बेल लीजिए। पराठे को रोटी से थोड़ा सा मोटा ही बेलिए। इधर तवा गरम हो रहा था, उस पर हम अपना पराठा डाल देंगे। जब एक साइड से पराठा सिक जाए, पलटकर दूसरी साइड से इसे सेकेंगे। पराठे पे अच्छे से चारों साइड घी लगाएंगे। पलट देंगे। दूसरी साइड भी घी लगा देंगे। और मीडियम से लो फ्लेम पर पराठे को बढ़िया सा कलर आने तक सिकने देंगे। दबाते हुए चारों साइड से पराठे को दबाते हुए आप सेंक लीजिए। ये देखिए पराठे में कितना बढ़िया कलर आया है और दोनों साइड से हमारा पराठा बहुत ही बढ़िया सिका है। हमने उलट पलट कर अपना पराठा सेंक लिया है। इसी तरह से हम और पराठे भी बनाकर सेंक लेंगे। अब हम रायता बनाएंगे। इसके लिए एक बाउल में हमने दही लिया है। दही को थोड़ा सा मथ लेंगे। इसमें हम आधी चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच गरम मसाला, लाल मिर्च चौथाई चम्मच और आधी चम्मच चाट मसाला, थोड़ा सा नमक को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। कर लिया है। अब हम इसमें बूंदी डाल देंगे। हरा धनिया भी डाल देते हैं। बूंदी को भी दही में हम मिक्स कर लेंगे। और लीजिए हमारा बूंदी का रायता बनकर तैयार है। आप इसे फ्रिज में ठंडा करके सर्व कीजिए। पराठों के साथ बूंदी का रायता और अचार बहुत ही बढ़िया लगता है। इसे बूंदी के रायते के साथ सर्व किया है। आप इसे चटनी, सॉस किसी के साथ भी खा सकते हैं। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.